कई बार मेरे दिल में ख्याल आया है कि अगर मैं जिंदगी में असफल हो गया तो खुद को गोली मार लूंगा। बहुजनों के मसीहा मान्यवर साहिब श्री कांशीराम जी के त्याग और संघर्ष भरे जीवन की दास्तान हम आपके साथ साझा करते हैं। जिंदगी में कई बार मेरे मन में ख्याल आया है कि अगर मैं अपने समाज की परेशानियों और ख्वाहिशों को लेकर सफल न हो सका तो मैं अपने आप को गोली मार के खत्म कर लूंगा, लेकिन मैं अपने आप को गोली भी तो नहीं मार सका। अगर मैं ऐसा करता हूं तो लोग समझेंगे कि पता नहीं काशीराम में क्या कमी थी जो उसने आत्महत्या कर ली। फिर मैंने सोचा कि अपने आप को दुखी करने के लिए अपने शरीर पर खुद ही कोड़े मारूं। फिर मैंने सोचा कि अपने आप को सजा भी दूं और लोग देखें भी और मेरे इस तरह खुद को सजा देने से कुछ सीखें भी। फिर मैंने इक्यावन वर्ष की आयु में फिर से साइकिल चलाने का इरादा कर लिया। ये बातें कांशी राम जी ने 16 अगस्त 1985 को डाक पत्थर उत्तराखंड में जगह पर साइकिल यात्रा के दौरान कही। वे हरिद्वार से कंडी जा रहे थे। इस रैली को 20 से 22 दिन में पूरे उत्तर प्रदेश की परिक्रमा करके अपने निर्धारित समय पर पहुंचना था। यह ऐसा मुश्किल दौर था जब साहेब और बामसेफ के संबंधों में काफी खटास पैदा हो चुकी थी। साहेब के टूटे हुए मनोबल से निकले ऐसे शब्द उनकी मानसिक अवस्था को दर्शाते हैं। साहेब ने अपने मन का गुबार निकालते हुए आगे कहा कि ये लोग बामसेफ वाले मेरी बात समझते क्यों नहीं हैं? बहुत से लोग अभी तक अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए व्यक्तिगत तौर पर काम कर रहे हैं, जबकि विचारधारा से उनका कोई लेना देना नहीं है। ये लोग व्यक्तिगत तौर पर रुपए पैसे को लेकर तो मजबूत हो सकते हैं, लेकिन सैद्धांतिक तौर पर आने वाली पीढ़ियों तक कोरे पन्ने की तरह कोरे और अनपढ़ ही कहलाएंगे। ये लोग मिशन का काम नहीं करना चाहते क्योंकि मिशन के कामों में लाखों दुश्वारियां हैं। ये लोग चापलूसी करके या इधर उधर की बातें करके आगे बढ़ना चाहते हैं। ये लोग क्यों नहीं समझते कि कोई किसी को आगे नहीं बढ़ा सकता। जिस तरह बाकी आगे बढ़ रहे हैं उसी तरह ये लोग भी आगे बढ़ जाएंगे, बशर्ते मिशन के लिए मेहनत तो जारी रखें।